हेलो फ्रेंड्स, आज मैं प्याज का पकौड़े बनाने जा रही हूँ। प्याज और आलू मिक्स है और ये मैंने चार आलू बड़े साइज़ में छील कर इसे कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस कर कर इसको अच्छे से मैं धुल चुकी हूँ। धुलने के बाद मैं चार पांच प्याज काट रखी हूँ और ये ढेर सारा धनिया, अदरक, लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट है और ये दो चार प्याज है, इसे मैं काट ली हूँ और इसे इस तरह से मसल देना है कि ताकि सारी इसकी कलियाँ अलग हो जाए। इसे अच्छे से निकाल देना है और निकालने के बाद इसमें इस तरह से इसे मसल देंगे तो अच्छे से निकल जाएगा कलियाँ और हमारा पकौड़ा बहुत बढ़िया बनेगा। इसमें उसके बाद मैं इसमें आलू में मिक्स कर दूँगी इसको। ये हो चुका है और इसमें आलू में मिक्स कर देती हूँ। इन इन सबको मैं थोड़ा सा नमक डालकर इसे दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और इस वाले कद्दूकस में मैं की थी आलू का बारीक बारीक, आप चाहे तो काट भी सकते हैं पतले शेप में, पर मैं काटी नहीं थी, इसमें कद्दूकस की थी। और ये थोड़ा सा नमक मैं डालकर इसे दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये प्याज और आलू दोनों अपना दोनों पानी छोड़ते हैं, इसलिए है इसमें। और इसको दस मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी इसी तरह से मिक्स करके। और मिक्स करने के बाद जब पानी छूट जाता है उसे मैं अलग छान कर अलग करूँगी, इसको पानी को अलग निकाल दूँगी ताकि ज़्यादा बेसन मुझे ना डालना पड़े। और ये हो चुका है। ये देखिए दस मिनट के बाद मैं देख रही हूँ, दस मिनट के बाद इस तरह से देखिए इसका पानी निकल रहा है। इस पानी को मैं अलग छान लूँगी एक बाउल में। इस तरह से मैं अलग निकाल लेती हूँ। और निकालने के बाद मैं इसमें बेसन और कॉर्न फ्लोर डाल सकते हैं, आप चाहे तो चावल के आटा भी डाल सकते हैं, पर मैं इसमें कॉर्न फ्लोर डालूँगी। इसमें मैं बेसन डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा बेसन डालना है और दो तीन चम्मच कॉर्न फ्लोर डालूँगी। इससे ना बेसन और कॉर्न फ्लोर से हमारा पकौड़े क्रिस्पी और स्वादिष्ट लगते हैं, इसलिए मैं डालती हूँ। इसे अच्छे से मैं मिक्स करूँगी हाथों से और इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डालती हूँ और ढेर सारा धनिया मैं डालूँगी इसमें। धनिया से स्वाद इसका बहुत अच्छा हो जाता है। और इसमें नमक थोड़ा सा और डालेंगे, ज़्यादा अपने अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस अनुसार से डाल सकते हैं आप इसमें। और थोड़ा सा गरम मसाला, इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है।
और ढेर सारा धनिया कटा हुआ है, इस उससे डालने से भी और ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। और हमारा पकौड़े बहुत सुंदर लगते हैं खाने में टेस्टी। और इसमें थोड़ा सा नींबू ऐड करूँगी, आप चाहे तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, पर मैं इसमें नींबू डाल रही हूँ। और इन्हें अच्छे से, इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। और मैंने कढ़ाई रख दिया है गैस पे गर्म होने के लिए, और तब तक मैं मिक्स कर रही हूँ। तब तक तेल मेरा गर्म हो जाएगा। ये देखिए अच्छे से मैं मिक्स कर चुकी हूँ और तेल हमारा गर्म है। अब इनमें थोड़े थोड़े करके मैं डालूँगी। आप चाहे तो गोल गोल भी डाल सकते हैं बनाकर। मैं इसमें थोड़ा चापुट बनाऊँगी, अपने शेप का बना सकते हैं। और इसको बिल्कुल ज़्यादा सेंक पे नहीं, फुल पे नहीं करना है, मीडियम रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा ऊपर से और अंदर कच्चापन रह जाएगा। इसलिए मीडियम में रख कर इसे एक एक करके मैं डालकर छान लेती हूँ। और छानने के बाद हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसे पकाऊंगी। पकने के बाद आप चाय के साथ या सॉस वगैरह के साथ खा सकते हैं। गर्मा गर्म अपने आए हुए मेहमानों को खिला सकते हैं। इसे धीमी सेक में पकने के बाद ये पक चुका है और मैं इसे निकाल रही हूँ। निकालने के बाद ये देखिए ऐसा हो गया है। जस्ट अभी निकाली हूँ इसलिए पूरा लाइट आ रहा है इस पर। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है देखने में। और ऐसे अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना। Thank you. तब तक के लिए बाय बाय।